आज हम बनाएंगे सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में हलवाई स्टाइल या फिर रेस्टोरेंट स्टाइल भी बोल सकते हैं, एकदम डिलीशियस मज़ेदार gajar ka halwa। तो इस वीडियो को देख लेने के बाद तो gajar ka halwa बनाना आपके बाएं हाथ का खेल होगा। इसको बनाने के लिए ना तो आपको गाजरों को ग्रेट करने की ज़रूरत है, झटपट से मिनटों में इस हलवे को तैयार करेंगे, एकदम दानेदार और मुंह में घुल जाने वाला एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल gajar ka halwa बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक किलो गाजरें ली हैं। इनके हमने छिलके रिमूव करके इनको अच्छी तरह से धो लिया और यहाँ आप देख सकते हैं कि इनका ग्रीन पार्ट भी हमने अच्छी तरह से रिमूव किया है। तो आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से ये ड्राई है। तो अब हम इनकी कटिंग बोर्ड पे कटिंग कर लेंगे और आप देखेंगे कि सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में हम इस हलवे को बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर लेनी है, बहुत ज़्यादा मोटे साइज़ में नहीं करेंगे। अच्छा जी, हम 10 मिनट रेसिपी बना रहे हैं। तो इस हलवे को बनाने की ख़ास बात यह है कि इस तरह से कटिंग करके आप इसको ब्लेंडर Jag Mein भी डालकर ब्लेंड कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास चॉपर है तो और भी अच्छी बात है। तो साथ साथ हम गाजरों की कटिंग कर लेते हैं और साथ ही यहाँ पे हमने एक लीटर के करीब दूध लिया है फुल फैट। तो फ्लेम ऑन करेंगे और इसको चूल्हे के ऊपर रख देंगे और दूध को हमने पकने के लिए छोड़ देना है। वैसे तो हम gajar ka halwa बनाएं तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, गाजरों को ग्रेट करने में ही काफ़ी ज़्यादा टाइम गुजर जाता है, बाद में उनका हमें पानी ड्राई करना पड़ता है। तो इस तरह हमें बहुत ज़्यादा लंबे चौड़े झंझट में पड़ना पड़ता है। तो 10 मिनट में आप किस तरह से gajar ka halwa बना सकते हैं, एक मरतबा ये वीडियो आपने कंप्लीट वॉच करनी है। एक मरतबा इस वीडियो को देख लेने के बाद gajar ka halwa बनाना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा और आप मिनटों में इसको बनाकर तैयार कर सकती हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एकदम खोए के जैसा हमारा दूध तैयार हो गया। इसको अब हम साइड पे करेंगे। अब हम गाजरों को चॉपर में डाल लेंगे। तो कटिंग की हुई गाजरों को हम दो हिस्सों में करके चॉपर में चॉप कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने एक मरतबा इनको चॉप कर लिया। वक्फे वक्फे से हम चॉपर को ऑन ऑफ करेंगे। और ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त हमारी गाजरें चॉप हो चुकी हैं। कढ़ाई लेंगे और इसके अंदर हमने तकरीबन तीन से चार खाने के चम्मच घी डाल दिया और इसको हमने मेल्ट कर लिया। साथ ही यहाँ पे हम छोटी इलायची का इस्तेमाल कर रहे हैं, चार लिए हैं हमने, इसमें चार छोटी इलायची डाल दी हैं। इलायची डालकर मज़ीद थोड़ा सा घी को गर्म करेंगे और फिर हमने इसमें गाजरें डाल देनी है। गाजरें डालकर फ्लेम को हमने हाई कर देना है और अच्छी सी हमने गाजरों की भुनाई कर लेनी है।
हाई फ्लेम पर अच्छी सी बुनाई करते हुए गाजरों का जो पानी है जल्दी से रिड्यूस हो जाएगा और इस तरह से हमारा झटपट मिनटों में gajar ka halwa बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ गाजरों की बुनाई होते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट गुजर चुके हैं। अब हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ डाल रहे हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए, और वो सीक्रेट चीज़ है जी कंडेंस मिल्क। इससे बहुत ज़्यादा मज़ेदार और डिलीशियस हमारा gajar ka halwa बन के तैयार होगा। कंडेंस मिल्क डालने से हमें चीनी भी काफ़ी कम इस्तेमाल करनी पड़ेगी। तो इसकी रेसिपी भी इंशाल्लाह जल्द ही हम अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। तो यहाँ पकते हुए तकरीबन सात से आठ मिनट गुजर चुके हैं और हमने जो मावे के जैसा मिल्क तैयार करके रखा था वो इसमें डाल देंगे। इसको डालने से हमारे जो gajar ka halwa इसमें से एकदम मावे के जैसा टेस्ट आएगा और बहुत ज़्यादा मज़े का हमारा ये gajar ka halwa बन के तैयार होगा। तो इसको डालने से पहले हमने अच्छी तरह से गाजरों का पानी जो है वो रिड्यूस कर लिया है। ये डालकर मज़ीद हम इसकी तीन से चार मिनट के लिए बुनाई करेंगे। यहाँ माशाल्लाह दूध अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें दो से तीन ड्रॉप केवड़ा एसेंस डाल देंगे। इसका भी फ्लेवर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त आएगा। अगर तो आपके पास है तो आप इसमें ज़रूर डालें। और आप देख सकते हैं कि हमने हाई फ्लेम पर अच्छी सी हलवे की बुनाई कर ली है। तो हम इस स्टेज पर इसको प्लेन ही तैयार कर रहे हैं। आप चाहें तो आप अपने फेवरेट इसमें ड्राई फ्रूट्स भी शामिल कर सकते हैं। तो माशाल्लाह एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल हमारा gajar ka halwa तैयार है, वो भी झटपट मिनटों में। इसको डिश आउट करते हैं। और ये देखें माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लुक और अल्हम्दुलिल्लाह खाने में एकदम लाजवाब, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल या फिर हलवाई स्टाइल भी बोल सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ज़्यादा डिलीशियस हमारा ये gajar ka halwa बन के तैयार हुआ है। तो इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपका gajar ka halwa कैसा बना है। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की आसान डिलीशियस मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ और झटपट मिनटों में बनने वाली रेसिपीज़ के साथ। खुश और आबाद रहें। हमें भी अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।